सबसे पहले मैंने कॉलिफ्लावर को हाथ से कट किया है मिडियम साइज में अच्छे से धूखे लेना है इसे इसे मैंने गरम पानी में धूखे लिया था आप इसे चाहिए थोड़ा सा स्टीम करके लिए ताकि जब हम फ्राइ करेंगे उसे तब वो ज्यादा समय नहीं लेगा तो मैरिनेट के लिए मैंने दही लिया है एक निम्बू लिया है अदरक लसन का पेस्ट लिया है देड चमच दो चमच गरम मसाला याने विर्यानी मसाला लिया है एक चमच लालमिच पाउडर लिया है और आदा चमच मैंने हल्दी लिया है तो आप लालमिच आपके मसालिब और चार चमश लगबग में धही डाल जीए इसमें तो गाइस आप गाड़ाई लीजिए पतला दही यूज मत करिए तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसमें नेम्बू डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे कम से कम हम इसे 20-25 मिनिट मैरीनिट होने देंगे तब आप चटनी या सलाट बना के लेंगे या आदा दरी में चटनी के लिए रख रही हूं तो यहां पर में टीप्स दे रहे हूं आप हाथ से मैरीनिट मत करिए क्योंकि हाथ में बहुत जलन हो जाता है तो आप स्पून से यूज से अच्छे से मिक्स करिए तो स्पून से अच करतेंगे 25 मिनिट के लिए ने तो सबसे पहले मैं लिया है पुदीन अ हरी मिर्ची थोड़ा सा इंपली लिया है अधनिया अद्रक लशन और दही जो हमने बचा के रखा था वो डालेंगे नमक थोड़ा सा पानी और काला नमक डालिए अगर आपके पास जीरा है तो आप जीरा डालिए गाईस मेरे पास मेरे खर पे उस वाग जीरा डाली ताकि उसका टेस्ट वह और अच्छा निखर के आता है तो अब हमारी चट्मी रेडी हो चुकी है बनाएंगे जो भी आपके पास वेजी अविलेबल हो उसे आप लंबा साइज में काटी है उसमें आप नीम्बू का रस थोड़ा सा काला नम लेंगे एक पैन रखेंगे उसमें सिफ देडी चमच ऑईल डाला है अभी हम एक स्टिक के हेल्प से अच्छे से हम बनाएंगे अच्छे से यहां पे मैं आईस्ट्रीम के स्टिक्स ले रही हूं जाओ कर धोबाल के मैं इससे यूज्ज कर रहे हूं आपके पासस जो भी करें तो अभी यह जो स्टिक हमारे रेडी हो चुके हैं इसे मैं यहाँ पर एक चमच ऑइल डाल रही हूँ इसे मैं अच्छे से सेख लूँगी और गरम होने के बाद इसमें मैं अड़ करूँगी कम से कम यह मुझे को सेखने में मुझे पाच्छे मिनिट लगाता क्योंकि इसे मैंने स्टीम करके नहीं लिया था अगर अब स्टीम करके लेते हैं तो यह विदिन 3-4 मिनिट में रेडी हो जाएगा मेरा 7-8 मिनिट लगाता इसे अच्छे से पकने में अच्छे से में इसकी चारो साइड से शेख कर ले लूगे को यह रेसिपी पसंद आती है तो आप चैनल को लाइक शेयर कमेंट्स और सब्स्क्राइब करिए सब्सक्राइब के बाजियो में एक छोटा सा बेल आइकान होगा उसे भी प्रेस करिए ताकि में जब भी न्यू वीडियो डालू तब आपको नोटिफिकेशन आ सकें अभी हम अच्छे से इसे फ्राइ करके लेंगे फ्राइ में उसे सेख कर ले रहे हैं एक चमश ऑईल डाला है हमने तो सारे मैं एक और इसमें एड करूंगी यह भी अल्मॉस के पक चुका है और दो तीन मिनिट लगेगा पकने के लेंगे अच्छे से चारों साइड से सेख लिया है अभी सब करने के लिए रेडी हो चुका है तो अभी आपको मैं दिखाती हूं चारों साइड से कितने अच्छी से ग्रिल हुआ है तो अभी से सर्फ करें चटनी और सलात के साथ थैंक्स फॉर दी वाचिंग